हलो यू आप सभी का स्वावत है जिसमें हम आप सभी नीट यूजी और पीजी एस प्रेंट से डेली नीट से जुड़ी नीउस को शेर करते हैं खबरों को शेर करते हैं तो चलिए आज का शो नीट टॉक्स स्टाट करते हैं नीट यूजी 2019 से जुड़ी एक खबर से तो केरला में MBBS और BDS कोर्स में अड्मिशन लेने के लिए नॉन डोमिशाइल केंडिडेट्स को अपना अपना रेजिस्ट्रेशन के लिए कराना अनिवाद है और यह रेजिस्ट्रेशन आप सभी स्टुडेंट्स को 20 माई 2019 से पहले पहले कराना होगा चूंकि रेजिस्ट्रेशन की आखरी डेट 20 माई 2019 तक कि दी गड़ी है अगर आप रेजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो आपको के की ओफिशल वेबसाइट www.cee.kerala.gov.in पर जाकर रेजिस्ट्रेशन करा सकते हैं अगली निव्स नीट पीजी करनाटका से जुड़ी यह निव्स है करनाटका में अडमिशन लेने के लिए करनाटका की स्ट्रेश वेकेंसी राउंड की आखरी डेट जो आज राट 18 माई 2019 राट 12 बज़े तक की थी इस टाइम को अब बढ़ा कर आखरी डेट 31 माई 2019 तक कर दी गई है तो आप सभी करनाटका की स्ट्रेश वेकेंसी राउंड के तुरू 31 माई 2019 से पहले पहले अडमिशन ले सकते हैं वहीं अगर MDMS कोर्स की बात करें तो नीट PG MDMS कोर्स करनाटका में अडमिशन लेने के लिए करनाटका की स्ट्रेश वेकेंसी राउंड की आखरी डेट आज 18 माई 2019 रात 12 ब 12 बजे के बाद से करनाटका की stray vacancy round नीट PG MDMS courses के लिए close कर दी जाएगी, इसके बाद कोई भी admission MDMS courses के लिए accept नहीं की जाएगी, अगली news जम्मू से है, जम्मू के government medical college को MCI Apex, Apex Medical Council of India MCI की तरफ से 50 seat add करने का approval दे दिया गया है, जी हाँ, इससे पहले जम्मू की government medical college GMC में total 100 seat available थी, मगर इस in seatों को अब बढ़ा कर 150 seat करने का approval MCI की तरफ से दे दी गई है, जो MBBS और BDS courses, MBBS और BDS students के लिए बहुत ही अच्छी news है, बहुत ही बड़ी news है, अगली news है मध्यपरदेश से, तो मध्यपरदेश के लिए, मध्यपरदेश के लिए मध्यपरदेश की मौपपरण counselling over हो चुकी है, और मौपपरण counselling का result आज publish कर दिया गया है, तो आप सभी experience जिनका जिनका मौपपरण counselling में जिनको रिसीट मिली, उन सभी को करियर मीडिया की तरफ से बहुत-बहुत बढ़ाया, many-many congratulations and all the best. तो friends, आज के इस वीडियो में फिलाल इतना ही कल संडे का दिन है, 19 माई 2019 तारीक है, और कल के दिन हम रखेंगे Q&A session question and answer session, जिसमें हम आप सभी निट यूजी और PG experience के doubts को clear करेंगे, questions को clear करेंगे, तो आप सभी निट यूजी और PG experience से एक request है, कि आपके मन में कोई भी doubt हो, कोई भी question हो, तो comment box के तूर ज clear कर सके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई updates, कुछ नई news के साथ, तब तक के लिए, have a nice day, bye bye, thank you so much.